आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं HDFC bank stock के बारे में। एज एक्सपेक्टेड, जैसे कि हमने डिस्कशन करा था कि 1290 के लेवल को रिस्पेक्ट करती है तो 1380 1390 तक के एक पुल बैक श्योरली आपको देखने को मिलेगा। एज एक्सपेक्टेड आज इस स्टॉक ने 1370 के हाई बनाए और जो क्लोजिंग रहा वो अराउंड इंट्राडे लेवल के हाई का ही रहा। और प्रीवियस क्लोजिंग इस स्टॉक में हमने देखा जो बारह तेरह सौ अट्ठाईस के आसपास का था। उसके बाद जो ओपनिंग रही वही 1340 के आसपास का रहा। उसके बाद कंटिन्यूअस जो है स्टॉक स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड में है। बैंक निफ्टी एक क्रूशियल रेजिस्टेंस को क्रॉस करते दिखा चौंतीस नौ सौ को और क्लोजिंग अब पैंतीस हजार के आसपास का रहा है। तो कल के ट्रेडिंग सेशन में भी एज एक्सपेक्टेड अगर ग्लोबल कुछ बैड क्लूज नहीं आते हैं तो बैंक निफ्टी आपको पैंतीस पांच सौ तक के इजिली लेवल दिखा सकते हैं। इसका मतलब ये है कि HDFC bank बहुत लंबे समय से अंडर परफॉर्म था, आज देखेंगे अराउंड थ्री परसेंट के आसपास के तेजी में है और एज एक्सपेक्टेड ये पुल बैक आपको चौदह सौ दस, चौदह सौ, चौदह सौ दस तक के लेवल का भी दिख सकता है। अगर आप ऑलरेडी इस स्टॉक में इन्वेस्टेड हैं तो श्योरली 1340 के नीचे के स्टॉप लॉस को फॉलो करें और टारगेट 1380 1400 तक के इजिली आपको देखने को मिल सकता है। फ्रेश अपट्रेंड इस स्टॉक में 1420 के ऊपर के क्लोजिंग पर ही रहेगा। तब तक के लिए अगेन ये स्टॉक एक पुल बैक 1390 1400 तक लेवल देखने के बाद अगेन ये स्टॉक 1360 1355 तक के लेवल्स भी दिख सकता है। तो short term trader surely profit booking करना नहीं भूले। 1390 1400 के आसपास का एक रेंज प्रॉफिट बुकिंग का दिख सकता है।